तो आज मैं आपको 40 चेस्ट का होर्टक्स बेल्ट ब्लाउस की कटिंग बताऊंगी तो आप इस वीडियो को शुरू से एंड तक ध्यान से देखिए तो आपको यह समझ में आएगा तो चलो शुरू करते हैं तो सबसे पहले ब्लाउस की लंबाई ली जाती है जितने लंबाई हो रेडी लेंद उसमें हम 1 इंच एक्स्ट पिलस करते हैं तो जैसे यह तयार है 14 इंच का तो हम उसमें एक इंच एक्स्ट्रा प्लस करेंगे तो पंदरा इंच लेंगे तो पंदरा इंच पर एक निशान लगाना है इस तरह से और इस लाइन को सीधा कर देना है इस तरह से अब यहीं से हम शोल्डर लेंगे तो शोल्डर हम साड़े पांच इंच लेंगे क्योंकि डिप गला है तो उसकी हिसाब से साड़े पांच इंच शोल्डर लेना है साड़े पांच इंच पर निशान लगा देना है अब यहीं से हम आर्म होल लेंगे कि यहीं से हम आर्म होल लेंगे तो 40 चेस्ट है 40 साइस का ब्लाउज है यह तो इसके हिसाब से आर्म होल हम साड़े छे इंच लेंगे और इस लाइन को ऐसे सीधा कर देना है और इसको ऐसे एक बॉक्स त्यार कर देना है इस तरह से अब यहां से हम आर्म होल लेंगे तो आर्म होल लेंगे हम देड़ इंच यह प्रॉंट साइट का आर्म होल है और बैक साइट के लिए हम दो इंच पर निशान लगाएंगे तो यह बड़ा साइज है इसलिए अब यहां से हम चेश्ट का वन फोर्थ लेंगे तो चेश्ट का वन फोर्थ चारीस इंच है तो हम वन फोर्थ लेंगे तेन इंच पर निशान लगाएंगे दस इंच पर प्लस उसमें देड़ इंच मार्चन के लिए लेंगे अब दो भी ले सकते हो मार्चन और इस लाइन को सीधा बर देना है इस तरह से और यहां से हम थोड़ा गोलाई दे देंगे आर्म होल की इस तरह से गोलाई दे देना है यह बैक साइट की और यह है प्रंड साइट की इस तरह से गोलाई दे देना है अब हम गले की चोड़ाई लेंगे यहां से तो धाय इंच पर निशान लगाना है तो यहीं से हम गले की लंबाई लेंगे प्रंट साइट की तो छे इंच पर निशान लगाना है साड़े छे इंच पर निशान लगा देना है कि छे इंच तयार है तो साड़े छे इंच पर निशान लगाना है कि आधा इंच हमारा सी लाइं में चला जाता है इस लाइन को ऐसे सीधा करना है कि यहां से भी हम देखते धाई इंच है नि इस तरह से निशान लगाना है नीचे साइब से और बॉक्स त्यार करना है और यहां से एक इंच पर निशान लगाना है और यहां से गोल शेप दे देना है गले का इस तरह से गोल शेप दे देना है अब हम शोल्लर के पास ऐसे टेप रखेंगे और यहां से यहां तक 12 इंच पर निशान लगाएंगे बेल्ट के लिए 12 इंच पर निशान लगा देना है और इस लाइन को ऐसे सीधा कर देना है इस लाइन को सीधा कर देना है और यहां से थोड़ा हम हाप इंच लेके ऐसे थोड़ा तीरचे में ऐसे मिला देना है यहां से तो यह हमारा बेल्ट का शेप आ गया है इस तरह से अब हम टक्स के लिए निशान लगाएंगे तो यहां से हम इस तरह से टेप रखेंगे और चार इंच पर निशान लगाएंगे चार इंच पर निशान लगाना है यहां से यहां से हम जहां निशान लगा है हमनी चार इंच पर यहां से तो यहां से हम दो इंच पर सीधा उपर निशान लगाएंगे यहां पर सीधी लाइन खीर देंगे तो यहां से हम दो इंच पर निशान लगाएंगे यहां से हम दो इंच पर निशान लगाएंगे यहां से भी हम दो इंच पर निशान लगाएंगे यहां से हम ऐसे सीधा कर देंगे आर्मोहर में मिला देंगे इस तरह से और यहां से भी हो यह जो टक्स है यह देड़ देड़ इंच का लगा रही है देड़ देड़ इंच का तो देड़ इंच यहां से और देड़ इंच यहां से लेना है और इस लाइन को ऐसे सीधा कर देना है इस तरह से सीधा कर देना है अब यहां से हम इसका सेंटर निकालेंगे तो ऐसे टेप रखे एक सेंटर पे निशान लगा देना है इस तरह से और ऐसे इसको तिर्चे में लेना है थोड़ा यहां से भी हमको देढ़िंच लेना है उपर के साइट तो ऐसे थोड़ा तिर्चे में लेना है तो से इस तार तक्स लग गया है अब हममें इसकी कटिंग कर देंगे अब यहां से हम ही पौन्य एक इंच पर निशाल लगाएंगे यहां आप और यहां से भी पौनी इक इंच पर निशाल लगाना है और इस लाइन को ऐसे तिर्चे में मिलाना है इस तरह से तीर्चे में मिला देंगे तो यह हमारा में टक्स हो गया है सबसे बड़ा टक्स होता है में टक्स होता है यह सबसे बड़ा और यह जो बाकी के टक्स होते हैं यह थोड़ा हाफा पिंच के होते हैं इस तरह से यह हाप-ाप इंच में लगते हैं इस तरह से थोड़ा सा हाप इंच से थोड़ा सा कम इस तरह से टक्स लगते हैं और जो सबसे बड़ा टक्स होता है यह यह होता है और बाकि यह जो तीन टक्स होते हैं वो थोड़ा हाप-ाप इंच के लगते हैं तो अब हम इसकी कटिंग करत तो सबसे पहले हम जो बैक आर्मोल की गोलाइदी है उसको पड़ कर देंगे इस तरह से अब हम गले की कटिंग कर देंगे आगे और पीछे दोनों का एक सब्सक्राइब अब हम बेल्ट की कटिंग करेंगे यहां से यहां से कटिंग करना है इस तरह से हमारी बेल्ट की कटिंग होगी है अब जो हमने फ्रंट सेट की गोलाई दी थे यहां कट कर देंगे आप इस तरह से हमारी प्रंट सेट की गोलाई कटिंग हो गई है और यह हमारा बेल्ट है तो यह जो गला है यह छोटा है छे इंच का है तो आप इसको बढ़ा के भी ले सकते हैं जितना आपको चाहिए उतना बढ़ा के ले सकते हैं जितना आपको गला चाहिए उतना आप बढ़ा के भी ले सकते हैं आठ नौ दस जितना आपको लंबा चाहिए उतना बढ़ा के ऐसे सीधा निशान लगाके बॉक्स तयार करना है और ऐसे गोल शेप देखे कटिंग कर देना है तो यह हमारा बैक साइट का भी गला तैयार हो तो उसमें हम हाप इंच एक्स्टा लेंगे सिलाई के लिए तो जैसे बीना अस्तर वाला होता है उसमें हम देड़ इंच एक्स्टा लेते हैं उसमें नीचे के साइट फोल्ड होता है और तूरपाई होती है तो उस वज़े से उस वज़े से हम देड़ इंच एक्स्टा ले कि अस्तर वाला हो तो एक इंच एक्ष्ट्रा प्लस कर सकते हैं और बीना अस्तर वाला हो तो आप देड़ी इंच एक्ष्ट्रा ले सकते हैं इसमें हाप इंच एक्ष्ट्रा लिया है कि सिलाई के लिए पांच इंच तैयार है लंबाई स्लीव की तो हम साड़ी पांच लेंग सिलाई के लिए हाफ इंच एक्स्ट्रा अब हम यहीं से बाजु की चवड़ाई लेंगे तो जैसे चेस्ट का वन फोर्थ है 40 चेस्ट है उसका वन फोर्थ 10 है दस है इंच तो दस इंच पर निशान लगाना है इस तरह से चेस्ट का वन फोर्थ लेते हैं तो दस इंच है तो दस इंच पर निशान लगाया है और इस लाइन को ऐसे सीधा बर देना है अब जो एक्ष्टा पेपर है उसको पहले हम कट कर देंगे जो एक्ष्टा पेपर था उसको हमने कट कर दिया है अब हम क्या फार्ट लेंगे क्या फाइट लेंगे हम तीन इंच पर निशान लगाना है यहां से एक इंच सीधा करना है इस तरह से और यहां से भी हमको एक इंच एक्स्ट्रा लेना है और यहां से ऐसे गोल शेप दे देना है बाजू का इस तरह से और यहीं से हां आप इंच या पॉने एक इंच तक आप गोलाई दे सकते हो फ्रंट सैट की इस तरह से अब जैसे बाटम है मोरी है स्लीव की साड़े छे इंच तो साड़े छे इंच पर निशान लगाना है प्रस देड़ इंच सिलाई मार्जन लेना है जो हम लाज में लेते हैं वहीं स्ली में लेते हैं इसको ऐसे तीर्षे में मिला देना है इस तरह से अब हम कटिंग कर देंगे जो यहां से एक्स्टा पेपर है उसको पट कर देंगे इस तरह से यहां से जो बैक सैट की गोला दीए पहले वहां से पट करेंगे इस तरह से अब इसको को खोलके जो मिने फैस की गोलाई दी एं उसको भी कट कर देंगे B कि यहां से इस तरह से हमने क्वम प्रण साइट की गोलाई दी है इसको कट कर दिया है तो इस तरह से अमारे सलिय पहलें पहले brings तकि कर दिए कि कटिंग हो गई है तो यह हमारा बैक साइड है और यह फ्रंट साइड है यह बेल्ट है और यह बाज है तो इस तरह से मैंने आपको चालिस चेस्ट का फोर्टक्स बेट ब्लाउश की कटिंग बताई है तो वीडियो आपको कैसा लगा तो आप ज़रूर वताए लाइक करें शेयर करें कमेंड करें और अगर हमारे चानल पर आप नए है तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो थैंक्यू फॉर वाचिंग वीडियो